आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमारा है कि एक डिस्क एक तालाब के पृष्ठ पर रखी जाती है, जिसका अपवर्तनांक पाँच बटा तीन है। ठीक है, प्रकाश का एक स्रोत द्रव के पृष्ठ से चार सेंटीमीटर, सॉरी चार मीटर नीचे रखा जाता है। डिस्क का न्यूनतम व्यासार्ध यानी त्रिज्या कितनी होनी चाहिए ताकि वह प्रकाश बाहर ना आने सके, वो त्रिज्या का मान क्या है वो हमें बताना है। ठीक है, एक चीज़ और है, सारे ऑप्शन हमें सेंटीमीटर में दिए हैं, बेटर है इसको भी हम लोग सेंटीमीटर में कर लेते हैं, चार सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ से मान लेते हैं, चित्र से समझते हैं कि मान लेते हैं हमारा ये तालाब का पृष्ठ है कोई, ठीक है, और इससे चार सेंटीमीटर नीचे कोई प्रकाश, ये तालाब है हमारा, ठीक है, ये क्या इससे डी बराबर कितना, चार सेंटीमीटर, डी हमें दिया है चार सेंटीमीटर नीचे जो है कोई प्रकाश स्रोत है रखा है, ठीक है, और ये आपकी क्या हो जाएगी, ये इसकी त्रिज्या हो जाएगी, जो हमें डिस्क दिया है उसकी त्रिज्या। तो कह रहा है कि क्या त्रिज्या का मान क्या होना चाहिए न्यूनतम, कि ये इससे बाहर ना जा सके प्रकाश। तो बाहर ना जा सके इसका मतलब है कि ये इससे टकरा के इसके पृष्ठ से होते हुए निकल जा रहा है। तो जब इस केस में ऐसा होगा तो ये वाला कोण कहलाता है हमारा, इसको क्या बोलते हैं, आईसी, यानी कि क्रांतिक कोण कहा जाता है। आईसी को कहा जाता है क्रांतिक कोण। ठीक है, जब किरण हमारी जो है पृष्ठ से छूते हुए निकल जाती है तो इसे इस कोण को, जो आपतन कोण होता है उसे क्रांतिक कोण कहा जाता है। ठीक है, तो चूंकि हमें पता है कि साइन थीटा सी ये बराबर क्या होता है, म्यू टू बटा म्यू वन, म्यू टू के लिए वन है क्योंकि प्रकाश जो है हवा में मानयन होता है, तो एक बटा पानी के लिए म्यू। ठीक है, ये हमारा स्नेल के नियम से। ठीक, तो यहाँ से आ जाएगा आपका एक बटा पाँच बटा तीन या तीन बटा पाँच आ जाएगा। तो साइन थीटा सी का मान अब तीन बटा पाँच आएगा। तो यहाँ से अगर हम लोग देखिए ये कोण बनाया, मान लीजिए कोण हमारा थीटा से आया आई सी, जो भी आप लिखें, इसका मान अगर हमारा साइन का मान अगर तीन बटा पाँच है, यानी कि ये तीन है ये पाँच है विकर्ण, तो इसका मतलब ये तीन पाँच, तो पाइथागोरस प्रमेय से ये चार आ जाएगा। ठीक है, पाँच स्क्वायर माइनस तीन स्क्वायर बराबर ये हमारा चार आ जाएगा। तो यहाँ से अगर हम टेन थीटा सी या टेन आई सी निकालें तो टेन आई सी क्या होगा, तीन बटा चार। ठीक है, और चित्र से देखें तो टेन आई सी क्या होगा, अगर ये आई सी है तो ये वाला भी आपका क्रांतिक कोण होगा। तो यहाँ से चित्र से ये हो जाएगा आर बटा डी, ठीक है, लंब बटा, क्योंकि ये नब्बे अंश है, आर बटा डी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आर बटे डी, तो यानी कि आर बटा डी बराबर तीन बटा चार, और आर बटा डी कितना है, आर बटा ये हो जाएगा डी का मान हमें चार सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो चार से चार कट जाएगा, तो आर का मान आ जाएगा तीन सेंटीमीटर। अर्थात अगर उस डिस्क की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर हो तो प्रकाश बाहर नहीं निकल पाएगा, न्यूनतम इतना होना चाहिए। ठीक है, तो ये ऑप्शन में हमें चार ऑप्शन में, सॉरी ऑप्शन हमें दिया हुआ है, दूसरे तीन सेंटीमीटर आया है हमारा सेकंड ऑप्शन में, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।